हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI 01 का, जिसका आज एग्जाम हुआ था 5 जून को, उसके बारे में हम उसके आज के क्वेश्चन पेपर को डिटेल में एनालाइज करेंगे कि किस तरह के क्वेश्चंस आ रखे थे, उन क्वेश्चंस का आंसर कैसा बन सकता था, क्या लिखना था, क्या नहीं लिखना था, आप क्या लिख कर आए हो, कितने नंबर बन सकते हैं, किस तरह के पॉइंट्स यूज़ करने थे, उन सब के बारे में हम डिटेल में एनालाइज करेंगे। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले हम अपने क्वेश्चन पेपर को समझते हैं, क्वेश्चन पेपर का इंट्रोडक्शन लेते हैं कि किस तरह का क्वेश्चन पेपर आया हुआ था। तो दोस्तों, 7 पेज का हमारा क्वेश्चन पेपर था। हमारा सब्जेक्ट का नाम हो गया MHI 01, जो Ma History का फर्स्ट ईयर का सब्जेक्ट है। जून 2023, 5 जून आज की डेट है जिस दिन आपका एग्जाम हुआ था। MHI 01 जो सब्जेक्ट की अगर हम बुक का नाम की बात करें तो एशियंट एंड मिडाइवल सोसाइटीज़, ये हमारे बुक का नाम हो गया, जिसके अंदर में हम बात करते हैं कि किस प्रकार से मानव का उद्भव हुआ, मानव ने कृषि पशुपालन की ओर किस तरह से अग्रसर हुआ और अपने समाज का जो आसपास का समाज था उसका किस प्रकार से निर्माण किया, किस प्रकार से उसका विकास किया। ये सारे रिलेटेड टॉपिक्स इस बुक के अंदर में हमें पढ़ने के लिए मिलते हैं। हम अपने क्वेश्चन पेपर के बारे में बात करें तो इस क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करने के लिए हमेशा की तरह हमें 3 घंटे का टाइम मिलता है। टोटल 100 नंबर का हमारा क्वेश्चन पेपर आता है। 5 क्वेश्चंस को हमें अटेम्प्ट करने होते हैं, 10 क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आते हैं। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ हमेशा की तरह जो हमें याद रखना होता है कि 500 वर्ड लिमिट का हमारे पास एक लिमिट है हर एक क्वेश्चन के आंसर लिखने का। आप जो भी आंसर लिखना होता है हमें वो इस लिमिट के अंदर में ही लिखेंगे, तभी हमें प्रॉपर नंबर मिलेंगे। I hope so आप सबने इसका ध्यान रखा होगा और इस लिमिट के दायरे में ही आपने आंसर अपना कंप्लीट किया होगा, जिससे आपको अच्छे नंबर मिले। चलिए हम अपने अपने क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करते हैं। और जो आपका पहला क्वेश्चन आया हुआ था, बहुत सारे बच्चे जिनसे भी मैंने बात किया उन्होंने अपना पहला क्वेश्चन को ड्रॉप किया, छोड़कर आए हैं। और मैं जो भी क्वेश्चन आए हुए ना, 10 क्वेश्चन है, 10 में से आप ये मान के चल सकते हो कि 8 क्वेश्चन ऐसे थे जो ईजिली आप डिडक्ट कर सकते थे कि ये मैंने पढ़ा रखे हैं। ठीक है, ऐसे तो 10 के 10 आए हुए हैं जो मैंने पढ़ा रखे हैं, बट फिर भी आप मान के चलो कि 8 क्वेश्चन ईजिली आप फाइंड आउट कर पाओगे कि हाँ ये वाला तो सर ने The E Nub पर पढ़ा रखा था। अगर आपने नहीं देखा है The E Nub का वीडियो तब आप पछताने वाले हो। पहले क्वेश्चन के अंदर में हम बात करते हैं कि पौधे का पा-, प्राणी पलायन। यहाँ पे ना ये जो वर्ड है ना, अगर ये समझ नहीं पाओगे तो आप इस क्वेश्चन का आंसर नहीं लिख पाओगे। यहाँ पे कहता है कि आप प्राणी पला-, प्राणी पलायन से आप क्या समझते हो, पालन से मतलब किस तरह का पौधे को हम बड़ा करते हैं, किस प्रकार से हम पौधे को पालते हैं, किस प्रकार से कृषि करते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन ये बोल रहा है। कृषि का प्रसार और लेखा जोखा दीजिए, किस प्रकार से मतलब कृषि हुआ, किस प्रकार से कृषि का शुरुआत हुई, उसके बारे में बात करते हैं। अब देखो, कृषि करने के लिए पौधे को हमें लगाना पड़ेगा ना, पौधे को उगाना पड़ेगा ना, तो किस प्रकार से किया गया, क्या प्रक्रिया रही, किस प्रकार से मानव ने कृषि करने के लिए और आया, आगे आया, ये पूरा इस क्वेश्चन के अंदर में बोला जाता है। मैं आपको फर्स्ट डे से बोलता आ रहा हूँ, बहुत सारे बच्चों ने अगर जो वीडियो को दी शुरू से फॉलो करते हैं उनको पता होगा कि क्वेश्चन पेपर हम सॉल्व क्यों करते हैं, The E Nub पर सारे क्वेश्चन पेपर क्यों सॉल्व करवाए जा रहे हैं, इतने सारे क्वेश्चन पेपर क्यों किए जा रहे हैं। मैं चैप्टर करवा सकता था, क्वेश्चन पेपर क्यों करवा रहा हूँ? क्योंकि चैप्टर आप बहुत अच्छे से पढ़ सकते हो, बहुत अच्छे से मैं समझा सकता हूँ, पर अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आ रहा, क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है, क्वेश्चन पूछने का तरीका क्या है, किस क्वेश्चन में क्या आंसर होगा, अगर आपको वो नहीं पता तो चैप्टर कितने भी अच्छे से पढ़ लो आप आंसर लिखकर नहीं आ सकते। ठीक है, तो यहाँ पे सिंपल सी बात पूछा जा रहा है कि जो आरंभिक समय था उसमें कृषि की शुरुआत किस प्रकार से हुई, उसका पूरा लेखा जोखा हमें देना है। तो देखो अब इसके अंदर में आंसर क्या बनता है कि आरंभिक समय में जो मानव था, मानव की जो उत्पत्ति हुई वो किस आरंभिक जीवन व्यापन के लिए क्या कर रहा था, शिकार, संग्रहण और रसद जैसी चीज़ों पर डिपेंड था। ठीक है, इसी पे बेसिस पे वो अपना जीवन व्यापन कर रहा था। धीरे धीरे वो पशुपालन की ओर बढ़ता है। पशुपालन के अंदर में क्या करता है, छोटे जानवरों को पालता है। छोटे जानवर किस तरह के, भेड़, बकरी, कुत्ता, इनको पालता है, बड़े जानवरों की ओर नहीं जाता है। जो कुत्ते होते थे वो इनके जूठे, मतलब जो भी इनके बच्चे खुचे होते उस पर डिपेंड रहते थे और वो उसका जीवन व्यापन हो जाता था। जो भेड़ बकरी होते थे वो इनके भोजन का भी कार्य करते थे, अगर रास्ते में चलते चलते कभी भूख लगी तो उनको मारकर खा सकते थे। तो इसके कारण से उन जानवरों को उन्होंने पालतू बनाया। अब एक जगह से दूसरी जगह विस्थापित होते थे, जब खाना बदोश की जिंदगी व्यतीत कर रहे थे तब वो कई सारे जो ग्रुप होता था समूह में ट्रेवल करते थे, बीस पचास सौ लोगों का समूह होता था। जब एक जगह वो रुकते थे तो रुक कर वहां से वो कृषि करना आरंभ करने का दौर शुरू होता है। वहां से रुक कर कृषि करना किया किसी ने, पौधा प्राणी पालन जो भी है यहाँ पे पालन वो स्टार्ट करते हैं पौधा का, और वहां से कृषि का शुरुआत मानी जाती है। तो कृषि के लिए स्टार्टिंग में कौन से फसल उगाए, क्या प्रक्रिया रही, किस तरह से वो कृषि की ओर आए, क्या समुदाय बना, क्या कृषि का विकास हुआ, वो पूरा जो भी मैंने आपको समझा रखा है ना वो यहाँ पे एक्सप्लेन करके आपको बताना है। सिंपल सा यहाँ पे पूछ रहा है कृषि की शुरुआत कैसे हुई। आपका पहला, दूसरा, तीसरा जो चैप्टर है ना वो इसी के ऊपर बेस्ड है। इवन पहला चैप्टर के अंदर में ही बता दिया जाता है कि किस तरह से चीज़ें ये रहीं। जहाँ पे आप खाना बदोश से सारी चीज़ें पढ़ते हो तो वहीं पर आपको समझ में आ जाता है कि किस तरह से कृषि का विकास हुआ, क्या था। पहला क्वेश्चन वही चैप्टर का था। ठीक है, दूसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। दूसरा क्वेश्चन भी करवाया हुआ था, ये वाला क्वेश्चन भी करवाया हुआ था, बस क्वेश्चन का पूछने का तरीका चेंज कर दिया गया है। ठीक है, जिसके कारण से बहुत सारे बच्चे, मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ने इस क्वेश्चन को ड्रॉप किया। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कांस्य युग में शहरीकरण की प्रक्रिया का एक लेख लिखिए। अब देखो कांस्य युग की मतलब क्या, जहां पर धातु का उपयोग करना शुरू कर चुका था। इससे कांस्य युग से पहले जो सभ्यता थी, जो मतलब लोगों का रहन सहन था, उसमें पत्थरों का उपयोग किया जाता था, पत्थरों का औजार बनाया जाता था। पर जब कांस्य युग आता है, कांस्य युग का आरंभ होता है, तो वहां पे धातुओं का उपयोग से औजार बनाना स्टार्ट कर दिया जाता है। ठीक है, और शहरीकरण की प्रक्रिया की बात करते हैं तो देखो धातु के उपयोग से पहले जो शहरीकरण की प्रक्रिया बहुत स्लो चल रही होगी, उतना ज़्यादा विकसित नहीं हुआ होगा। पर धातु का जब उपयोग करने लगता है मानव, तो शहरीकरण की प्रक्रिया बहुत जोरों से चलती है, बहुत तेजी से चलता है, विकास का दर बढ़ जाता है। ठीक है, व्यापारीकरण, अर्थव्यवस्था, जो भी चीज़ें हैं ना उसके अंदर में विकास देखने के लिए मिलता है, उत्पादन शक्ति बढ़ती है। अब मान लो मानव लकड़ी से खेत जोत रहा है, लकड़ी से खेत जोत रहा है, तो कितना जोतेगा जब तक उसके पास औजार नहीं होगा। तो जब कांस्य युग सभ्यता स्टार्ट होता है तो वहाँ पे औजार मिलता है, जिसके बाद से जो उत्पादन शक्ति होती है वो भी बढ़ती है, आर्थिक विकास के दौर पे बढ़ता है। ठीक है, तो इस तरह से वहाँ पे चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। जब हम कांस्य युग के बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे मेसोपोटामिया, हड़प्पा, ठीक है, मिस्र, सांग सभ्यता, इन सभी के बारे में हम बात करते हैं कि किस तरह से यहाँ पे पूरा जो कांस्य युगीन सभ्यता है किस प्रकार से ग्रो कर रही थी पूरे आसपास के रीजन में, वहां पे हम यह डिस्कस करते हैं। ठीक है, समझ में आता है।
ये वाला क्वेश्चन जो मैंने कल वीडियो बनाया था उसके अंदर में भी मैंने ये बता रखा था, ठीक है। तीसरे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तीसरे क्वेश्चन के अंदर हम बात करते हैं प्राचीन यूनान सभ्यता में लोकतंत्र के रूप में हुए संक्रमण का विश्लेषण कीजिए। अब देखो जो यूनानी सभ्यता है, या यूनानी कहते हो, वो मिस्र की सभ्यता कहते हैं, या यूनानी सभ्यता कहते हैं, रोमन सभ्यता कहते हैं, ये जितने भी सभ्यता रही ना वो बहुत ज़्यादा विकसित सभ्यता थी, ठीक है। यूनान के अंदर के जो विचारक थे, यूनानी जो विचारक थे बहुत ज़्यादा महान विचारक थे, और आज से वो सौ साल पहले भी ना वो बहुत दूर की सोच सकते थे, इतना माना जाता था। लोकतंत्र की शुरुआत कैसे मानी गई कि जो विचारक थे, चाहे अरस्तु की बात करो, प्लूटो की बात करो, ठीक है, तो हेरोडोटस की बात करो, बहुत सारे इतिहासकार जो बहुत सारे राजनीतिक विशेषज्ञ थे जो यूनान से बिलोंग करते थे, उन्होंने अपनी विचारधारा रखी कि किस प्रकार से ग्रो कर सकते हैं, किस प्रकार से लोगों का अधिकार है, क्या चीज़ें हैं, वो रखी। और उसके बाद से वहाँ पर यूनान के अंदर में लोकतंत्र की विचारधारा लोगों के अंदर में जोर पकड़ती है और लोकतंत्र के बारे में बात की जाती है, जहाँ पे लोगों को लोगों के लिए अधिकार दिया जाता है, अपने अधिकारों के लिए वहाँ पे लड़ते हैं। और इसका फैलाव धीरे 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 पूरे यूनान में होता है, ठीक है। जब अधिकारों की बात की जाती है वहाँ पर राजतंत्र के बजाय लोकतंत्र की बात की जाती है। तो ये व्यवस्था थी पूरी। ये वाला क्वेश्चन भी मैंने करवा रखा था, तो बहुत सारे बच्चों ने करके भी आए इस क्वेश्चन को, कुछ छोड़कर आए, उनको समझ में, कुछ बहुतों को समझ में नहीं आता कि क्या था, कैसा क्वेश्चन था, तो ये वाला भी क्वेश्चन मैंने करवा रखा था। ये इंका सभ्यता, ये भी क्वेश्चन करवाया हुआ था। पता है जितने भी इस क्वेश्चन पेपर के अंदर में क्वेश्चन है ना, अगर आपने एक वीडियो सिर्फ The E Nub की एक वीडियो देख कर गए हो तो भी आप पूरे क्वेश्चन पेपर को सॉल्व कर सकते हो। तो वो वीडियो कौन सी है, तो लास्ट फाइव ईयर की क्वेश्चन पेपर की वीडियोस। अगर अभी भी आप टाइम है, अगर आप क्वेश्चन पेपर छोड़कर आए हो, क्वेश्चन पेपर सही से सॉल्व करके नहीं आए, तो बाकी सब्जेक्ट की लास्ट फाइव ईयर की वीडियोस जरूर देखें, जिससे आपका पेपर अच्छा जाए। क्योंकि उसमें पाँच साल का अगर वीडियो नहीं देख रहे हो, अपनी खुद की तैयारी करो एटलीस्ट यार, क्योंकि जितना ज़्यादा आप क्वेश्चन पेपर को स्टडी करोगे उतना ज़्यादा अच्छे तरीके से आपका सिलेबस कंप्लीट होगा और अच्छे से आप कर पाओगे। यहाँ पे क्वेश्चन बनता है इनका और एग्जैक्ट सभ्यताओं से राजनीतिक अर्थव्यवस्था और धर्म की तुलनात्मक विवरण का। जब हम बात करते हैं इंका और एग्जिट का, तो दोनों जो सभ्यता थी अलग अलग जगह पनपी, पर उनकी जो राजनीतिक अर्थव्यवस्था और धार्मिक तुलनात्मक तौर पे बहुत ज़्यादा विकास करती है। दोनों के अंदर में राजनीतिक स्थिति हमें देखने के लिए मिलती है कि किस तरह से ग्रो कर रहा है, किस तरह से उनकी विचारधाराएं आपस में टकराती हुई बसती हैं, मतलब किस तरह से वो ग्रो कर रही हैं, किस तरह से मजदूरी व्यवस्था, जो मजदूर थी, दास व्यवस्था था, जो उनकी राजनीतिक स्थिति थी उसको डिफाइन करती है, किस तरह से वो ग्रो करने के लिए सड़कों राजमार्गों का निर्माण करते हैं, किस तरह से व्यापारिक व्यवस्था और धार्मिक धार्मिक व्यवस्था को बनाए रखने के लिए किस तरह से चीज़ें कर रहे होते हैं, वो सारा कुछ यहाँ पे आ जाता है कि किस तरह से इंका सभ्यता और एग्जिट सभ्यता अपने आप को विकास के दौर पे खड़ा करते हैं। इंका सभ्यता के अंदर में आप ये भी देखोगे कि जो वहाँ पे मजदूर कल्चर था, जो वहाँ पे मजदूर था, जो थर्ड क्लास लेबर वर्क था, वो किस तरह से रोडों को जोड़ती है, किस तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर पर वर्क करती है, किस तरह से वो विकास का एक जरिया बनाती है। अगर आपका रोड मकान सब सही है तो अर्थव्यवस्था अपने आप ग्रो करता है। आपकी धार्मिक स्थिति सही होने के कारण से आप भी ग्रो करोगे, आपकी मानसिकता सही रहेगी, आप चीज़ें सही रहती हैं, सारे कुछ ग्रो करते हैं। तो यहाँ पे तुलनात्मक अध्ययन करना है इंका और एग्जैक्ट सभ्यता का, जिसके अंदर में राजनीतिक आधार पर, अर्थव्यवस्था के आधार पर और तुलनात्मक आधार पर, मतलब धर्म के आधार पर ये चीज़ है। ये वाला क्वेश्चन भी लास्ट फाइव ईयर वाले क्वेश्चन पेपर के अंदर में करवा रखा था, पर बहुत सारे बच्चों ने इस वाले क्वेश्चन को भी छोड़ कर आए हैं क्योंकि उन्हें ये समझ में नहीं आ रहा था, क्योंकि ये दोनों जो वर्ड है ना, इंका और एग्जैक्ट सभ्यता, अलग अलग जगह पे सिंगल भी कई बार पूछा जाता है कि एग्जैक्ट सभ्यता बताइए या इंका सभ्यता बताइए, कई बार दोनों को मिलाकर पूछा जाता है। कई बार तीन जो चीज़ें होती है तीनों को पूछा जाता है, तीसरा कौन सा होता है, माया सभ्यता। तो अगली बार हो सके तो माया सभ्यता भी पढ़कर जाइएगा, क्या पता तीनों को मिलाकर पूछ लिया जाए। पांचवा क्वेश्चन आपका टिप्पणी बेस है, जो मैं नहीं करवाता हूं, अगर आपने कर रखा होगा तो भी आप आंसर लिख कर आ सकते हो, ठीक है। ईजी टॉपिक्स होते हैं, इसके अंदर में कोई दिक्कत वाली बात होती है नहीं, टिप्पणी बेस क्वेश्चन होता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में बात करें तो ये यूरोप में सामंतवाद, ये वाला चैप्टर मैंने आपको हजार बार बोला होगा ऑलमोस्ट कि सामंतवाद वाला जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, उनको जरूर पढ़ के जाएं। तो सामंतवाद के दो चरण मैंने अभी जो लास्ट क्वेश्चन पेपर अगर सॉल्व करवाया था, अगर आपने देखा होगा तो मैंने उसमें बता रखा था कि सामंतवाद के क्वेश्चन कौन कौन से बनते हैं, किस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। तो मैंने बताया था सामंतवाद के दो चरण, तो कई बार दोनों चरणों को अलग अलग पूछा जाता है, कई बार एक ही पूछा जाता है कि एक ही चरण को बताइए। तो सामंतवाद के दूसरे चरण में अर्थव्यवस्था के प्रमुख परिवर्तनों की सूचीबद्ध कीजिए, ठीक है। पहले तो आपको दो चरण जो कौन कौन से वो बताना है, फिर दूसरे चरण के अंदर में अर्थव्यवस्था की क्या स्थिति रही है उसको सूचीबद्ध करना है। तो दो क्वेश्चन इसके अंदर में बनकर आते हैं। दो चरण की हम बात करें सामंतवाद के, तो एक तो होता है नौवीं से लेकर ग्यारहवीं शताब्दी का, दूसरा होता है ग्यारहवीं से लेकर चौदहवीं शताब्दी का। ये दो चरण सामंतवाद के देखे जाते हैं। दोनों चरणों के अंदर में क्या होता है, पहला होता है श्रम प्रधान, जिसके अंदर में श्रम को इंपॉर्टेंस दी जाती है, जो लेबर वर्क होता है, जो जो मेहनती मेहनत होता है, जो वर्क फॉर हार्ड वर्क होता है, श्रम प्रधानता की बात की जाती है, जहाँ पे श्रम के ऊपर में जो मेहनत करते हैं उसके ऊपर में जोर दी जाती है। पर हम जब दूसरे दौर के अंदर में बात करते हैं तो यहाँ पे कृषि उत्पादन के बारे में बात की जाती है, जनसंख्यिकी के बारे में बात की जाती है, किस तरह से उत्पादन का विस्तार हो, जनसंख्या का विस्तार किस प्रकार से हो रहा है, ग्रो किस तरह से कर सकते हैं, इसके बारे में दूसरे दौर में बात की जाती है। जब हम दूसरे दौर के बारे में बात कर रहे हैं तो वहाँ पे कृषि, अर्थव्यवस्था, ठीक है, जनसंख्या विस्तार, ये सारी चीज़ों के बारे में आते हैं, तो उसका डायरेक्टली इनडायरेक्टली अर्थव्यवस्था के ऊपर में इंपैक्ट पड़ता ही पड़ता है, तो वो वहाँ पे आप उसका इंपैक्ट को भी सूचीबद्ध करके बता सकते हो, ठीक है, समझ में आता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सात, जहां पे हम बात करते हैं मध्ययुगीन काल में शिल्प उत्पादन पर चर्चा कीजिए, उत्पादन किस प्रकार से संयोजित किया जाता था, इसके बारे में हमें बताना है। अब देखो शिल्प उत्पादन के लिए क्या, जब मध्ययुगीन काल के बारे में हम बात करते हैं तो मिडाइवल टीम पीरियड पीरियड के अंदर में शिल्प उत्पादन अपने जोरों पे था, क्योंकि यहाँ पे ना जो जो रोजगार थे उसमें विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती हैं, ठीक है, विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती है, कार्य के अंदर विभिन्नताएं देखने के लिए मिलती है, अलग अलग तरह के कार्य क्षेत्र के अंदर में लोग विकास कर रहे थे, ठीक है। एक ऐसा टाइम पीरियड आ चुका था जहाँ पे पत्थर से डायरेक्ट मतलब लोग उस शिल्प के उत्पादन की ओर आ रहे थे, धीरे धीरे शिल्प उत्पादन का जोर पड़ रहा था, व्यापारिक आधार पर भी उसका मांग बढ़ रही थी, ठीक है, व्यापारिक आधार पर भी उसको स्टेबिलिटी मिल रही थी शिल्प उत्पादन का।
उत्पादन के कारण से क्या हो रहा था, जैसे मिस्र की बात करोगे, चाहे आप संघ काल की बात करोगे, मिस्र की बात करोगे, मेसोपोटामिया की बात करोगे, तो वहाँ पे भी शिल्प उत्पादन की जो मांग थी वो बढ़ती जा रही थी, ठीक है। लग्जरी आइटम के तौर पे भी इसको ट्रीट किया जाता था, शिल्प उत्पादन के अलग अलग क्षेत्रों के अंदर में कार्य के तौर पे इसको ट्रीट किया जाता था। तो किस तरह से मध्यकालीन युगीन में जो पूरा आप मिडाइवल टाइम पीरियड की बात करते हैं, तो शिल्प उत्पादन काल किस प्रकार से ग्रो किया, क्या रीजन्स रहे ग्रो करने के, वहाँ की उस समय की व्यवस्था क्या थी, ग्रो करने का रीजन्स क्या बना, ठीक है, ये सारा कुछ आपको पॉइंट्स वहाँ पर बताना होता है। नॉर्मली अगर हम पॉइंट्स की बात करें कि ग्रो करने का रीज़न क्या था, तो देखो जो रोजगारों में विभिन्नताएं थी, अलग अलग तरह के पैशंस वाले लोग होते थे, कोई डॉक्टर है, कोई इंजीनियर है, तो उसी तरह से अलग अलग तरह के लोग वहाँ पे मिलने लगे, जिसके कारण से शिल्प उत्पादन का एक अलग क्षेत्र बना और उसको ग्रो करने में मदद मिली। उससे पहले तक की व्यवस्था देखोगे तो उस तरह की चीज़ें नहीं थी, पर जब रोजगारों में विभिन्नता आती है, शहरीकरण का विकास होता है, ठीक है, तो वहाँ पर उसकी मांग बढ़ जाती है। उसके साथ साथ इसको व्यापारिक तौर पर भी उपयोग किया गया, एक जगह से दूसरी जगह ट्रेवल करने के लिए, मतलब पहुँचाने के लिए व्यापार पद्धति का उपयोग किया गया, फैलाने के लिए व्यापार पद्धति का उपयोग किया गया, ठीक है। कलात्मक क्षेत्र के अंदर में वृद्धि होती है, तो बहुत सारे पॉइंट्स यहाँ पे आते हैं, आप उनका उपयोग कर सकते हो। क्वेश्चन नंबर एट की ओर बढ़ते हैं। प्रोटेस्टवाद के बारे में हम बात करते हैं कि प्रोटेस्टवाद से आप क्या समझते हो, तो प्रोटेस्टवाद है क्या? तो आपने कल मैंने टॉपिक पढ़ाया था मार्टिन लूथर किंग के बारे में, जिसमें हम प्रोटेस्टवाद के बारे में बात कर रहे थे। तो प्रोटेस्टवाद है क्या, तो यहाँ पे हम बात करते हैं कि किस तरह से मतलब जो पूरी प्रक्रिया रही जहाँ पे लोग प्रोटेस्ट करने लगे चर्च के विरुद्ध, चर्च के विरुद्ध जो खड़े हुए लोग कि हाँ ये चर्च गलत कर रहा है, ठीक है, तो उस पूरी प्रक्रिया को हम प्रोटेस्टवाद के अंदर में काउंट करते हैं। जब लोग चर्च की व्यवस्था के विरुद्ध खड़े थे, चर्च के अंदर में जो कुरीतियां थी उसके विरुद्ध खड़े हुए, तो उस पूरी प्रक्रिया को हम प्रोटेस्टवाद कहते हैं। और प्रोटेस्टवाद का विकास किस प्रकार से है वो आपको यहाँ पे डिफाइन करके लिखना है। क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में हम बात करते हैं, तो मध्यकालीन यूरोप में जनसंख्या के वितरण के स्वरूप में प्रकाश डालिए और प्लेग महामारी के प्रभावित की, मतलब किस प्रकार से प्रभावित कर रही थी उसको बताना है। अब देखो जनसंख्या वितरण क्या है, अगर मान लो सभी लोग हेल्दी हैं, सभी लोगों के पास अच्छा स्वस्थ मिल स्वास्थ्य मिल रहा है, तो जनसंख्या जो विस्तार है वो बढ़ेगा, बहुत तेजी से बढ़ेगा। अगर मान लो स्वास्थ्य ठीक नहीं है, लोग बीमार पड़ रहे, तो जनसंख्या क्या होगा, डिक्लाइन होगा, नीचे गिरेगा। वहीं पर मान लो सभी का शिक्षा स्तर अच्छा है, सभी को अच्छा एजुकेशन मिल रहा है, अच्छा खाना मिल रहा है, अच्छा पानी मिल रहा है, तो मतलब क्या होगा कि जनसंख्या दर बढ़ेगा, पर वहीं पर चीज़ें नेगेटिव है तो गिरेगा। तो ये सारी चीज़ें देखने के लिए मिलती हैं। प्लेग महामारी के कारण से क्या होता है, जनसंख्या दर के अंदर में बहुत बड़ा परिवर्तन देखने के लिए मिलता है, ठीक है। जैसे अभी कोरोना महामारी आया तो जो भारत की पॉपुलेशन थी या वर्ल्ड की पॉपुलेशन थी उसके अंदर में बहुत ज़्यादा गिरावट भी देखने के लिए मिलता है। मतलब इस तरह का नहीं गिरावट कि उतना चिंता भय वाला गिरावट ऐसा नहीं, पर मरने वाले की जो रेगुलर संख्या होती थी उससे कहीं ज़्यादा लोग मरे, ये देखने के लिए हमें मिल जाता है, ठीक है। तो इस तरह का क्या इंपैक्ट पड़ रहा है उसका मध्ययुगीन यूरोप के अंदर में, मध्यकालीन यूरोप के अंदर में जनसंख्या के वितरण से क्या प्रकार, मतलब क्या पर, इम्पैक्ट पड़ा उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कशन करते हैं। प्लेग महामारी जो चूहे हुए से फैल रही थी, किस प्रकार से पूरे विश्व के अंदर में फैलती चली गई, किस तरह से प्लेग ने महामारी का रूप लिया, ये सारा कुछ आपको बताना होता है। ईजी पॉइंट्स हैं, आप इजीली कर सकते हो। ये वाला क्वेश्चन भी मैंने कल आपको करवाया था, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये क्वेश्चन खत्म होता है। एक लास्ट आपका क्वेश्चन बनता है क्वेश्चन नंबर 10, जहाँ पे हम बात करते हैं टिप्पणी के बारे में। आप टिप्पणी लिख सकते हो, 4 टॉपिक्स आते हैं, ईजी टिप्पणी होते हैं, कोई दिक्कत नहीं होता, 10-10 नंबर के टॉपिक्स होते हैं, आप इजीली लिख सकते हो। तो यहाँ पे आज का हमारा एक क्वेश्चन पेपर था। अब मुझे कमेंट करके बताइए कौन सा, कौन कौन से स्टूडेंट्स ऐसे थे जो MHI 01 का लास्ट 5 ईयर के The E Nub की वीडियोस देख के गए थे या The E Nub की वीडियोस देख कर गए, जिसके बाद उनका पेपर बहुत अच्छा गया। जो भी स्टूडेंट्स ऐसे हैं कमेंट करके बताएं, मुझे बहुत खुशी होती है जब कोई कह रहा होता है कि मैं The E Nub का वीडियो देख कर गया और वो ही क्वेश्चन आ गया जो मैंने करवाया था, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा होता है। I am feeling so much happy, ठीक है। तो थैंक यू सो मच जो आप सब यहाँ पे कमेंट करने वाले हो अभी से एडवांस में, थैंक यू सो मच, ठीक है। तो यहाँ पे अपना लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना। अगर आपने The E Nub को वीडियो देख कर गए थे और आपका एग्जाम अच्छा गया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, अपने दोस्तों तक हमारी वीडियो के लिंक को पहुँचाना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैं इस वीडियो को एंड करूँगा। Thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.